Political science and PublicAdministration की स्मार्ट स्टडी के लिए सब्सक्राइब करिए मेरा channel political science by doctor Shipra Verma and hit the bell icon for latest update of my videos.
Hello dear friends, मैं डॉक्टर शिप्रा वर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने channel political science by doctor Shipra Verma में। डियर फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा था कि मैं शीघ्र ही back to back PublicAdministration और पीएसआईआर यानी political science and international relation subject पे अपने वीडियो लेक्चर्स लेकर आऊँगी और इसी क्रम में आज मैं most awaiting video lecture series PublicAdministration के चैप्टर सेकंड चैप्टर सेवन के सेकंड पार्ट को लेकर आई हूँ, जिसके अंतर्गत हम चर्चा करेंगे मानव संबंध सिद्धांत की। इसके पहले मैंने इसका एक चैप्टर यानी फर्स्ट पार्ट मानव संबंध सिद्धांत का फर्स्ट पार्ट अपने चैनल पे डाला है चैप्टर सेवन के फर्स्ट पार्ट के रूप में। अगर आपने मेरे उस वीडियो लेक्चर को अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ सबसे पहले उस वीडियो लेक्चर को देखिए जो कि मानव संबंध सिद्धांत के चैप्टर सेवन का फर्स्ट पार्ट है, क्योंकि जब तक आप लोग फर्स्ट पार्ट को नहीं देखेंगे इसके सेकंड पार्ट को आप समझ नहीं पाएंगे। इसलिए सबसे पहले मानव संबंध सिद्धांत के फर्स्ट पार्ट को आप देख लीजिए ताकि आपको आज का ये चैप्टर यानी मानव संबंध सिद्धांत का पार्ट सेकंड समझ में आ सके। चैप्टर सेवन के फर्स्ट पार्ट यानी मानव संबंध सिद्धांत के वीडियो लेक्चर के फर्स्ट पार्ट में मैंने बताया था कि मानव संबंध को नवशास्त्रीय दृष्टिकोण भी कहते हैं तथा ये लोक प्रशासन के विकास के द्वितीय चरण में यांत्रिक विचारधारा की प्रतिक्रिया के स्वरूप में अस्तित्व में आया। डियर फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो लेक्चर देखना है तो मैं इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे उस वीडियो लेक्चर को लगा दूंगी, तो आप उस स्क्रीन पे टच करके, एंड स्क्रीन पे टच करके आप ईजिली मानव संबंध सिद्धांत के वीडियो लेक्चर के फर्स्ट पार्ट को देख सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। सबसे पहले हम समझ लेंगे एक मोटी मोटी रूपरेखा कि मानव संबंध सिद्धांत का क्या अर्थ है। तो मानव संबंध को नवशास्त्रीय दृष्टिकोण भी कहते हैं तथा यह लोक प्रशासन के विकास के द्वितीय चरण में यांत्रिक विचारधारा की प्रतिक्रिया के स्वरूप के रूप में अस्तित्व में आया। मानव संबंध का अर्थ है संगठन में कार्यरत मनुष्यों और उनके परस्पर संबंधों को महत्व देना। मानव संबंध दृष्टिकोण ने औपचारिक संगठन के भीतर अनौपचारिक संगठन की खोज एवं स्थापना की। इस सिद्धांत का उद्देश्य कार्यरत मनुष्यों का इस प्रकार से अध्ययन विश्लेषण करना था जिससे कि पता लगाया जा सके कि किसी कार्य अवस्था में विशेष में किसी कार्य अवस्था विशेष में मानवीय आचरणों के आचरणों के क्या आधार हैं तथा साथ में यह भी जाना जा सके कि किस प्रकार के आचरण का संगठन के हित में प्रयोग हो सकता है।
तो ये थी मोटी मोटी रूपरेखा की मानव संबंध सिद्धांत का क्या अर्थ है। तो अब हम इसके पार्ट सेकंड को समझ लेते हैं। आप इस पार्ट सेकंड को तभी समझ सकते हैं जब आप इसके पार्ट फर्स्ट को देख लेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो लेक्चर के पार्ट फर्स्ट को ज़रूर से देखें। पार्ट सेकंड के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे साक्षात्कार अध्ययन प्रयोग का, जो कि अस्तित्व में आया 1928 से 1931 के मध्य। इसके अंतर्गत मेयो ने जो शोध निकाला उसके उसमें क्या उन, उन्होंने पाया साक्षात्कार अध्ययन प्रयोग में, ये इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं साक्षात्कार अध्ययन प्रयोग के बारे में जानने के लिए। मेयो के शोध दल ने हार्थोर्न संयंत्र में ही यह दूसरा परीक्षण परीक्षण किया था। यह मानवीय भावनाओं और दृष्टिकोण का पता लगाने वाला सिद्ध हुआ। कार्मिकों से प्रबंध की नीतियों, योजनाओं, कार्यदशा, प्रबंधकीय बर्ताव आदि बातों पर प्रश्न पूछे गए। इसके बाद क्या निष्कर्ष निकाले गए? इक्कीस हजार से अधिक कामगारों का परीक्षण करने के बाद शोध दल ने निम्न निष्कर्ष निकाले। इसमें से पहला निष्कर्ष उन्होंने यह निकाला कि शिकायतों और वास्तविकता के बारे में कोई स्पष्ट संबंध नहीं होता है। शिकायतों, जो शिकायतें की जाती हैं श्रमिकों के बारे में और उनकी वास्तविकता के बारे में जो फिर निष्कर्ष निकाला जाता है उसमें कोई स्पष्ट संबंध नहीं पाया गया। जो साक्षात्कार अध्ययन प्रयोग किया गया उसके बाद मेयो ने जो निष्कर्ष निकाला इक्कीस हज़ार से अधिक कामगारों के परीक्षण करने के बाद उसमें यह सबसे पहले यह तथ्य सामने आया कि शिकायतों और वास्तविकताओं के बारे में कोई स्पष्ट संबंध नहीं है। जो शिकायत की गई थी श्रमिकों के बारे में और फिर जब शोध शोध के दौरान जो वास्तविकता सामने आई उसमें कोई भी स्पष्ट संबंध सामने नहीं आया। श्रमिकों ने शोध दल द्वारा उनकी समस्याओं को जानने के ढंग की सराहना की। उन्हें लगा कि वे प्रबंध के हिस्से हैं, जिसके दौरान उन्हें श्रमिकों को यह लगा कि वे प्रबंध के हिस्से हैं और अपना बहुमूल्य सुझाव शोध दल को या शोध दल के कार्यकर्ताओं को दे सकते हैं। सो इस दौरान जब शोध किया जा रहा था तो सुपरवाइजरों के व्यवहार में भी काफ़ी बदलाव आया, क्योंकि उन पर शोध दल की नज़र थी। चूँकि शोध दल उन पे नज़र रखा हुआ था, इसलिए सुपरवाइजरों के व्यवहार में भी काफ़ी बदलाव आया। इस शोध के दौरान ये भी पता चला कि व्यक्तियों के साथ अंतरंग संबंध स्थापित करके ही उनकी वास्तविक समस्याओं को जाना जा सकता है। शोधकर्ताओं को इस बात का, इस शोध के दौरान यह इस बात का पता चला कि श्रमिकों के साथ, व्यक्तियों के साथ, जो श्रमिक दल में जो मौजूद व्यक्ति हैं, चाहे वो स्त्री हो चाहे वो पुरुष है, उनके साथ अंतरंग संबंध स्थापित करके, तात्पर्य यह है कि उनके साथ मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित करके ही उनकी समस्याओं, उनकी वास्तविक समस्याओं को समझा या जाना जा सकता था।
शोध दल ने अंत में जो निष्कर्ष निकाला वह यह था कि उन्होंने अपने सहयोगियों को समझने और उनके साथ व्यवहार करने की श्रेष्ठ तकनीक को खोज निकाला। शोध दल ने यह निष्कर्ष निकाला कि इस प्रकार से उन्होंने अपने शोध के दौरान जो बात उजागर की उससे उन्हें यह स्पष्ट हो गया कि इस शोध के द्वारा वे अपने सहयोगियों के व्यवहारों को समझने तथा उनके उनके साथ व्यवहार भी, उनका बिहेवियर कैसा होना चाहिए अपने श्रमिकों, अपने सहयोगियों के साथ, इसकी उन्होंने श्रेष्ठ तकनीक खोज निकाली। उपर्युक्त शोध के बाद जो निष्कर्ष सामने आए उससे शोधकर्ता और प्रबंधक दोनों ही हैरान थे। इन प्रयोगों से यह निष्कर्ष निकला कि संगठन एक सामाजिक प्रणाली है तथा किसी भी संगठन की उत्पादकता काम करने वालों की सेवा की दशाओं पर निर्भर है। श्रमिक भी मनुष्य हैं तथा संगठन में उनकी उपेक्षा करना अनुचित है। इस दौरान जो बात सामने आई वो यह थी कि संगठन में, संगठन चूँकि एक सामाजिक प्रणाली है तथा किसी भी संगठन की उत्पादकता उसमें काम करने वाले, उसमें काम करने वालों की सेवा की दशाओं पर निर्भर करती है। चूँकि श्रमिक भी एक मजदूर है, एक मनुष्य है, तो संगठन में उनकी उपेक्षा करना, चूँकि श्रमिक एक मनुष्य, श्रमिक जो है वो मनुष्य है, इसलिए संगठन में उनकी उपेक्षा करना या उनकी अवहेलना करना अनुचित है। संगठन की मानव संबंध विचारधारा का सार यह है कि संगठनात्मक व्यवहार काफ़ी जटिल होता है और संगठनात्मक समस्याओं के विश्लेषण और समाधान के लिए बहुपक्षीय प्रकृति का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। हार्थोन कार कारखाने के कर्मचारियों के व्यवहार का अध्ययन करते हुए यह पाया गया कि कुछ कम वेतन पाने वाले कर्मचारी आपस में अनौपचारिक रूप से मिलजुल कर यह तय कर लेते थे कि वे बात, वे किसी भी काम को बहुत तेज़ी से नहीं करेंगे और इस प्रकार वे शीघ्र गति से काम करने वाले मजदूरों का मजाक उड़ाते थे तथा उन्हें मालिकों का खुशामदी कहकर इस दृष्टि से चिढ़ाते थे कि वे अधिक तेज़ी से काम न करें। फिर भी यदि वे न मानते तो उनका सामाजिक बहिष्कार कर दिया जाता था। तो इस प्रकार से मजदूर अनौपचारिक रीति से संगठित होकर कारखाने के उत्पादन पर नियंत्रण करने लगे। इस रोचक अध्ययन से संयुक्त राज्य अमेरिका में उद्योगों में मानवीय संबंध के अनुसंधान की प्रवृत्ति प्रबल हुई। एल्टन मेयो के अध्ययन का निष्कर्ष यह था कि संगठन में मानवीय पक्ष को अनदेखा नहीं करना चाहिए तथा तकनीकी व आर्थिक पहलुओं पर ज़्यादा बल देने की अपेक्षा प्रबंधकों को मानवीय स्थितियों, प्रेरणा और श्रमिकों से संबंध स्थापित करने पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो डियर फ्रेंड्स, यह था मानव संबंध सिद्धांत के वीडियो लेक्चर का पार्ट टू, जिसके अंतर्गत हमने मानव संबंध सिद्धांत की विस्तृत चर्चा की। इस पार्ट को भली भांति समझने के लिए सबसे पहले यह ज़रूरी है कि आप इसके फर्स्ट पार्ट को देख लें, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी। साथ ही साथ मैं इस वीडियो लेक्चर के एंड स्क्रीन पे उस वीडियो लेक्चर का मानव संबंध सिद्धांत के पार्ट फर्स्ट का स्क्रीन लगा दूंगी। आप इस स्क्रीन पे टच करके ईज़िली मानव संबंध सिद्धांत के पार्ट फर्स्ट को देख सकते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो लेक्चर, मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आ रही होगी और इसी तरह से मैं back to back video lecture समय मिलते ही आपको देती रहूँगी। मैं जैसे जैसे हम मुझे समय मिलता जाएगा मैं PublicAdministration और पी एस आई आर यानी पॉलिटिकल साइंस का वीडियो लेक्चर आपको देती रहूँगी। क्योंकि आपका, आपका इस समय पूरा ध्यान देना अपने प्री एग्ज़ाम में बहुत ज़रूरी है, तो आप प्री एग्ज़ाम की तैयारी करिए ज़ोर शोर से और मैं जैसे जैसे मुझे समय मिलता रहेगा मैं वीडियो लेक्चर्स आपको देती रहूँगी। एक दिन मैं PublicAdministration का वीडियो लेक्चर दूँगी और दूसरे दिन मैं पॉलिटिकल साइंस का वीडियो लेक्चर दूँगी। आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि मैं बिना किसी स्वार्थ के आपकी मदद कर रही हूँ, तो आप कम से कम इतना करिए कि आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आ रहे हैं तो इसे अधिक से अधिक स्टडी ग्रुप में शेयर करिए। इसके लिए आपके पास फेसबुक, अप-, आपके मोबाइल में जो फेसबुक है उसे यूज कर सकते हैं। उस आप लोग जिस जिस स्टडी ग्रुप से जुड़े हैं उसमें मेरे वीडियो लेक्चर्स को शेयर करिए। व्हाट्सएप ग्रुप में, स्टडी ग्रुप में मेरे वीडियो लेक्चर्स को शेयर करिए। अपने फ्रेंड्स में मेरे वीडियो लेक्चर्स को शेयर करिए ताकि आपकी तरह वो भी इन वीडियो लेक्चर्स का उप-, वीडियो लेक्चर्स का फ़ायदा उठा सकें। मेरे वीडियो लेक्चर्स के फ्री पीडीएफ नोट्स पाने के लिए आप सभी लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां मैं इन वीडियो लेक्चर्स के स्ट्रीम होने, स्ट्रीमिंग के 24 से 48 घंटे बाद अप-, सारे वीडियो पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड कर देती हूँ। आप लोग मेरी इतनी ही हेल्प करिए कि ये मेरे वीडियो लेक्चर्स अधिक से अधिक नीडफुल स्टूडेंट्स तक पहुँच सकें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो please subscribe my channel and hit the bell icon ताकि आने वाले मेरे आने वाले सभी वीडियो लेक्चर्स की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी के साथ आपसे विदा लेती हूँ। अगले वीडियो लेक्चर के साथ आपके सामने फिर से प्रस्तुत होंगी। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।